सीबीएसई बोर्ड के द्वारा आयोजित की गई सीटेट दिसंबर 2022-23 के लिए आंसर की और रिजल्ट की घोषणा कब तक की जाएगी, इस वीडियो में डिटेल में बात करेंगे, अंत तक जुड़े रहिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज और आप देख रहे हैं career bit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों, आज के इस महत्वपूर्ण वीडियो को शुरू करते हैं। जैसा कि आपको ज्ञात होगा, ऑनलाइन परीक्षा का चलन पिछली बार से यानी सीटेट दिसंबर 2021 से सीबीएसई बोर्ड के द्वारा प्रारंभ किया गया है। यानी जो पिछली बार पैटर्न था इनका परीक्षा के बाद आंसर की जारी करना और रिजल्ट जारी करना, उसी को कहीं ना कहीं इस बार भी फॉलो किया जाएगा। तो वो चीज़ें आपको समझना बेहद जरूरी है कि पिछली बार कैसे किया गया था। पिछली बार जो परीक्षा अंतिम शिफ्ट में हुई थी वो हुआ था 21 जनवरी 2022 को। 21 जनवरी 2022 को सीटेट दिसंबर 2021 के लिए अंतिम शिफ्ट की परीक्षा हुई थी और उससे 10 दिन बाद, 10 दिन बाद यानी 1 मार्च 2022 को, 1 मार्च 2022 को ऑफिशियल आंसर की सीबीएसई बोर्ड के द्वारा जारी कर दिया गया था। तो इस बार की अगर बात करें सीटेट दिसंबर 2022 की, तो इनकी जो अंतिम शिफ्ट की परीक्षा है वो है 7 फरवरी 2023 को। 7 फरवरी 2023 को अंतिम शिफ्ट की परीक्षा है। उससे 10 दिन अगर हम लोग जोड़ लें तो 17-18 तारीख तक हो सकता है कि सीबीएसई बोर्ड आपके आंसर की को जारी कर दे। आंसर की जारी करने के बाद से ये कुछ समय देता है, 2 से 3 दिन का, आपको आंसर काउंटर फाइल करने के लिए। कहने का मतलब कि आप ऑब्जेक्शन कर सकते हैं जो भी, जिस पर भी आपको संदेह हो, तो उसके लिए कुछ समय दिया जाता है और उसके बाद से रिवाइज्ड आंसर की और फाइनल रिजल्ट घोषित किया जाता है। फाइनल रिजल्ट की अगर बात करें तो सीबीएसई बोर्ड के द्वारा पिछली बार दिसंबर 2021 में 9 मार्च 2022 को रिजल्ट की घोषणा की गई थी। 9 मार्च 2022 को रिजल्ट की घोषणा की गई थी। पिछली बार कुछ परेशानियों की वजह से समय डिले हो रहा था, क्योंकि पहली बार ऑनलाइन मोड में परीक्षा ली गई थी सीबीएसई बोर्ड के द्वारा, तो वो समझ नहीं पा रहा था कि एक्चुअली में नॉर्मलाइजेशन किया जाए या नहीं किया जाए, क्योंकि उन्होंने पहले नोटिफिकेशन तो निकाल दिया था कि हम नॉर्मलाइजेशन करेंगे, लेकिन जब रिजल्ट घोषित हुआ तो उसमें कोई भी नॉर्मलाइजेशन अपनाया ही नहीं गया था। तो इस वजह से पहली बार प्रोसेस होने की वजह से उनको थोड़ा टाइम लग गया, क्योंकि ऑनलाइन प्रोसेस में तो बहुत जल्दी रिजल्ट आ जाना चाहिए था, इससे जल्दी आपका ऑफलाइन में रिजल्ट मिल जाता था सीबीएसई बोर्ड के द्वारा, लेकिन डिले इसीलिए हुआ। 1 फरवरी को जब आंसर की जारी हुआ, उससे लगभग एक से सवा महीने, डेढ़ महीने लगभग लेट होने का कारण ही ये था कि पहली बार चूंकि ऑनलाइन परीक्षा हो रही थी तो सीबीएसई बोर्ड समझ नहीं पा रहा था कि नॉर्मलाइजेशन करें या ना करें। तो हालांकि उस बार नहीं किया गया, इस बार होगा या नहीं ये भविष्य के गर्त में है। तो अगर फाइनल रिजल्ट की बात करें सीटेट दिसंबर 2022-23 की, तो इनके ऑफिशियल जो नोटिफिकेशन है उसमें ही मेंशन किया गया है कि फरवरी दिसंबर फरवरी 2023 के अंतिम सप्ताह से लेकर के मार्च 2023 के प्रथम सप्ताह के बीच में कभी भी घोषित हो जाएगा। तो आपका जो रिजल्ट है वो बहुत ज़्यादा मोस्ट प्रोबेबल है कि फरवरी अंतिम सप्ताह में हर हाल में घोषित हो जाए, और जो आंसर की है वो 17-18 तक घोषित किया जा सकता है। आपको आपके रिजल्ट के लिए बहुत बहुत ढेर सारी शुभकामनाएं। उम्मीद करता हूं कि चीज़ें आपको स्पष्ट हुई होंगी। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।